इस यूडियो में हम अन्बोक्सिंग करेंगे डॉक्टर कॉम के यूपीएस के बारे में अब ये वाइफाय का यूपीएस है आप इसको लगा कर आपके वाइफाय को अनिंटरप्टेड पाउर सप्लाइद दे सकते हैं यूपीएस का फुल फो में यही होता है ये UPS आपकी जो मोडम है 12W का उसको लगबग 8 गंटे प्रेक्टिकली मैंने करके देखा है 8 गंटे चला सकता है सब कुछ डीटेल में जानकरी दूँगा इस वीडियो में आगे थोड़ा लंबा वीडियो हो सकता है तो पूरा देखना इसको क्योंकि मैं इसको कम से कम एक वी करने के बाद ही करता हूं तो डबा अल्रेडी खुल चुका है फिर भी हम देखेंगी अंदर वोक्स में क्या मिलता है उसके अलावा में इसका रिव्यू भी करूंगा आगे वीडियो में और आपको एकदम जो है अनबायर्स यहां पर बताऊंगा सब चीजें जो भी इसके आपको आपको आगे बताऊंगा इसको आप काफी सारे चीजों में यूज कर सकते हैं सिर्फ यह मॉडम के लिए नहीं मना है यह बहुत कुछ आप इसमें यूज कर सकते हैं यह 3-1 है स्मार्ट चार्जिंग भी है और अप्टू 6 अवर बेटरी बेकप लिखा है इसमें आपको आपको टेंशन लेन की बिल्कुल जरूरत नहीं कुछ भी हो जाए इसके कुछ नहीं होगा ना आपकी डिवाइस के कुछ होगा जो भी से कनेक्टिड है तो बाकी और बोक्स में सब तरफ ब्रेंडिंग है इसकी तो जल्दी से बोक्स ओपन कर लेते हैं इसके उपर ईसके यह वीडियो जो है उतार तो जिल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं तो जैसा है आप देका रहे हैं यहां पर इस तरह की कुछ इसके अलवा और कुछ भी नहीं है इसका design इस तरह से कुछ है कि इधर rounded है और इधर पूरा corner है अब हम बात करते हैं यहां पर इसकी input और output की input की बात करें तो यहां पर side में एक input देखने को मिलता है जहां से यह charge होगा इसके अलवा हम output की बात करें तो यह आपको main output देखने क को मिलते हैं यहां पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहां पर दो आपको output देखने को मिलते हैं नॉर्मली जो हम model में यूज करते हैं वे वाली pin के और यह जो है यह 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 जो है यहां पर हम battery indicator clearly हमको show हो रहा है कि कित्ते परसेंट की battery आपकी बच्ची है यह पावर बटन यह भी बहुत काम का यह इसके बरे में बेटेल में बताऊंगा जिसे कि आप देख पार है यहाँ पर उपर लिखा हुआ है क्लियरली कि यह किते वोट के क्या क्या है यह सब जो फंक्शन्स नीचे दिये हैं यह क्या है तो देखिए यह बारा वोट का दिखा गया है यहाँ पर बारा वोट का मिलेगा इसमें से नाइन वोट का मिलेगा जिसे कि आप देख पार है यह नाइन वोट तो नाइन वोट का इसमें लेगा और पांच वोड यह आपके फोन वगेरा चार्ज करने के लिए एकदम बेस्ट है अगर आप इसको केरी भी कर सकते हैं यह पॉर्टेबल है तेकी किता वड़ा है यह अच्छे से पॉर्टेबल 8000 का पावर बैंक भी आजी यूज कर सकते हैं इसको के बार हम जो जो है वो सब्वोड देखने को मिलता है उसके लावा यहाँ पर एक यूएजबी बिकने कर सकते हैं अब मैंने आपको स्टाइटिंग को बताया था कि यह पूरे आठ घंटे का बेटरी बेकप देगा आठ घंटे का कैसे देगा वो देखिए सिंगल अगर आप चलाएंगे पाउर यह बटन की तो आप इसको सिंगल प्रेस करेंगे तो यह ओन हो जाएगा तो जैसे कि देखिए यह ओन हो गया यहाँ पर इसको क्लियर ली दिख रहा है यह इंडिकेटर फुल चार्ज है भी सारी लाइट जल रही है मतलब यह फुल चार्ज जैसे कि आप देख पार kendi आप के आप की काम HERE काम में आने वाली है क्याकिक हमारे पास जो मॉडे रहा है मॉडेम होते हैं इसको के आप आउप वा न भी तो सबकी एक जैसी नहीं होती है, तो इसके लिए हमां ये converter भी दिये हैं और ये जो direct cable है, वो भी दिये अगर आपका modem है, वो support कर रहा है इन cables को तो directly आप इसमें से, इसमें plug कर सकते हैं और आपका modem से जो adapter रख़की cable आ रही है और एक थोड़ी सी अलग है USB के लिए और यह जो है वो converter आपको देखने को मिलते हैं जो कि input output दोनों जगां पर यूज कर सकते हैं तो यही कुछ आपको box में देखने को मिलता है और कुछ भी नहीं मिलता है तो इसको रखते हैं हम side में भी और मैं आपको बताता हूँ अभी इ सबसे की सारे box जो हैं वो हमने side में रख दिये हैं यहां पर तो देखें यह हमारा setup complete यहां पर यहां पर मैं क्याकर extra लेकर आया हूँ वह आपको पिले clearly यहां पर बता देता हूँ सबसे पिले में लाया हूँ यहां पर यह modem साइरो टेक का fiberola modem है जो कि मेरे BSNL के जो normally हम BS का broadband लेते हैं तो उसके साथ आता है तो BSNL में में यही यूज करता हूँ तो यह modem है ठीक है यह आपको देखने को मिलता है यहां पर इसकी जो input है वो बारा ओट की है ठीक है यह हमारा doctor com का UPS जो already मैं बता चुक हूँ उसके बारे में यह dealing का जो है वो modem है ADSL जो पुराना ATL में लगता था यह भी रखा है मेरे पास यह भी लाया हूँ यह क्यों लाया हूँ वो भी अपको बताऊँगा एक phone भी लाया हूँ साथ में देखिए चार्ज करूँगा मैं और यह cable लेके आया हूँ जिसे का आप देख पा रहे है यह direct power से connected है यहाँ पर adapter लगा हुआ य आप यूपिए में लगा सकते हैं यह direct mode में लागा सकते हैं माड़े में चल जाएगा यूप्यएम बीज़ल जाएगा ठीक है तो यह में लेकां आया हूँ अब हम यहाँ पर जो है वो connection चालू करते हैं दीखिए directly इसको plug करूँगा तो चल जाएगा बट दिक्कत क्या कि ये कनेक्टर का यूज करके यहाँ पर इसको इसमें सर्था डॉलकर को पर इसमें इसे डाल के और इस तरह सेाप यूज कर सकते यार मेरे केस में यह फिर यह जो केबल यह केocratic में में इतने ही तो भी इन यह क्नेक्ट नहीं होगा यह जो पोर्ट है इसका यह बड़ा है यहां पर यह चल जाएगा वह आगे बताऊंगा इसको के से चलाना किस तरह से चलाना नहीं यहां पर काम में आ सकते हैं तो हम पहले इसको जो हमारे केबल को मैंने यूज किया है 12hington क्योंकि ये 12 वोल डेता है तो ये 12 वोल्ट में मैं इसको connect कर दूँगा और ये मैंने यहां पर इसको connect कर दिया देखिए यह यहां पर चलने लग गया है ठीक है यह दिखिए आई डेखिए है मैं थोड़ा सा light को deem करता हुँ अब आई तिंग आपको दिख रहा होगा कि यह डारेक्ट लिक चल रहा है अब यह लाल इसलिए आ रहा है क्योंकि यहां पर कोई कनेक्शन में ने दे नहीं रखा है फाइबर का इसलिए यह रेड आ रहा है ठीक है तो यह हमारा एक तो चल गया ठीक है अब बले लाइड भी जाएगी तो भी यह चलता रहेगा यह बन नहीं होगा डूसरा कनेक्शन हम देंगे इसमें तो हमारे पास एक और केबल है इसका हम यूज करेंगे लाइट में चालू कर देता हूँ इससे मैं एक और पावर सप्लाई लूँगा यहां पर नाइन वोट की अब यहां पर मुझे दिक्कत आ रही है देखिए यहां पर दिक्कत आ रही है कि यह इसमें नहीं होगा क्नेक्ट नहीं होगा क्योंकि इसका जो आउटपुट का यह है पोट है इन पूट का यह चोटा है और यहां पर झो हमारे यह सा तोड़ा सा बढ़ा है तो इसको अरको pię?... को भूठि कौन जाए यह यह वाला मेरे में लग जाएगा यहां पर अभी में कोई भी connection नहीं है ठीक है तो अभी में क्या करता हूं यह एक और हो गया अभी यह देखिए यह चल रहा है ठीक है यह चल रहा है इसको भी में रख देता हूं यहां पर दोनों चल रहे हैं अब हम phone की बात करते हैं देखिए यह phone में क्यों लाया था इसमें लगाता हूं में यह वाली USB केबल, कोई भी USB केबल आप इसमें लगा सकते हैं, मैं यहाँ पर इसमें इंसेट करता हूं, यह वाली USB केबल, ठीक है, यह मैंने इसमें इंसेट कर दी, अब तीनों पॉर्ट हमारे फुल हो चुके हैं, एक में यह मोडम कनेक्ट है, एक में यह मो फोन चार्ज पे लगाँगा देखिए यह मैंने अपना फॉन ज वो चार्ज पे लगा दिया है और चार्ज हो रहा है यहँद últOTT हो रहा है यहाँ पर आपको क्लियर लिश हो रहा है 43% चार्ज चार्ज अठीके तो इसको रखता हrau यह आपर अभी मैं क्या कुछ कमाल करने वाला हूं ठीक है देखिए चार्ज हो रहा है अभी देखिए मैं डारेक्ली इसकी जो पिन है पाउर वाली यहां से वो निकालने वाला हूं देखिए यह मैंने निकाल डी अभी तीनो चीजें वह चल रही यह देखिए आप ये भी चल रहा एं ठीक है ये भी चलू है देखिए आप यह बी चालू है और यहां पर फोन भी चार्ज हो रहाएं जिसके आप देख़ा हैं 44 पर तिनोग चीज़ ही है कोई भी बावर सप्लाइ नहीं है यह देखिए मैं आपको कई प्रोपकर इसको सप्लाइं और यह च presenting यहां पर खाए ruit जो अच्छी बात जो मुझे लगी वो मैं आपको बता देता हूँ जब भी light जाती है तो जो दूसरे UPS होते हैं जो कि मैं पहले एक यूज़ करता था ZING टेकनोलोजी का उसमें क्या होता है जैसे ही light जाती थी जो mode में ये बंद हो जाता था मतलब एक सेकंड के लिए भी अगर light गई तो ये पूरा बंद हो जाता था फिर से restart होता था तो वो problem इस वाले में UPS में नहीं आई मुझे बिल्कुल भी नहीं आई मैं इसको directly connect कर देता हूँ ये मैंने connect कर दिया हूँ तो वो problem मुझे इस वाले UPS में नहीं आई तो आप सोच सकते हैं ये कितना अच्छा UPS है इसमें अगर light जाएगी तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि यार मोडे में एक बार बंद होके चालो हूआ या जटका दिया या ऐसा कुछ भी नहीं होगा मतलब वो uninterrupted मतलब uninterrupted है ये तोटली 100% तो वह आप देख सकते हैं यहां पर और तीन डिवाइस एक साथ कनेक कर सकते हैं जरूरी नहीं सिर्फ आप जो है वह मोडे मी चलाएं इसमें आप कुछ भी और चला सकते हैं मैं सुबे के 24 तारीक है आज और यह UPS जो है यह फूल चार्ज है और मैंने इसकी पाउर सप्लाई बंद कर दी है कि मोडे में इस से डारीक चल रहा है UPS से अब देखते हैं यह कितनी देर तक चलता है तो यह जब भी चलेगा जब भी जब बंद होगा जब लास इसका हो जाएगा तब मैं आपको बताऊंगा कि यह कितनी देर तक चला है दोस्तों 2.40 हो रहे हैं और यह पूरा बंद हो चुका है जिसे की देखिया अब मैं इसको लगाऊंगा चार्ज पे फिर से और देखते हैं यह कब तक चालो होता है 2.40 पे मैं इसको चार्ज पे लगा रहा हूंगा तो अब जिसा कि देख पा रहे हैं यह चार्ज तो हो रहा है बट अभी तक modem चला नहीं है देखिए बंद है तो इसका यह है कि अगर यह जब तक 10% चार्ज नहीं हो जाता है पूरा डिस्चार्ज होने के बाद यह चलता है तो अगर यह चालू नहीं होता है अगर मानलो फूल डिस्चाज हो गया यह चीज यह फूल डिस्चाज हो गई तो उसके बाद यह और चालू नहीं होगा जब आप इसमें power supply देदेंगे तो यह कब चालू प्रेस करेंगे एक बार तब यह चालू होगा और यह चालू कब आज आप इसको vary करता है करता है किसके mindset के उप़र कि यह? यह प्रॉब्लम है यह? यह फीचर है यह problem है उब उसके उपर तो मुझे तो यह की अच्छा लगा अगर आपको यह लेना है तो video description में link दिया है वहाँ पर जाकर आप इसको ले सकते हैं इसकी प्राइस की बात करें तो करीबन ये 1900 से 2000 रुपे का ये करीबन पढ़ेगा तो Amazon पे इसकी प्राइस आप देख सकते हैं ये कम जादा होती रहती है डिपेंड करता है मैं लिंक दे रहा हूं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर जाके आप इसको बाइक कर सकते ह करें ऑप आपको वीडियो पसंद अगर वीडियो को है लाइक कर दो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब न기 चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल आइक़機 के साथ तैकि आगे आना वन भिर्यो आपको मिलते रहें डेट्सलद इस ट्नाइम तैंक्स इस बनाचिए